दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एक मेटाफिजिकल पोएट Henry Vaughan की एक बहुत ही फेमस पोएम द रिट्रीट. ये रिट्रीट का मतलब होता है गोइंग बैक, यानी वापस जाना। मतलब यहाँ पर पोएट किसी जगह पर वापस जाना चाहते हैं। अब वो कहाँ पर जाना चाहते हैं हम लोग पोएम डिस्कस करेंगे तो हमें समझ में आएगा। हैप्पी those early days, कि वो बचपन के दिन भी क्या दिन थे, कितना खुश रहा करता था उस वक्त में। When I shine, यहाँ पे शाइन का मतलब चमकना नहीं है दोस्तों, बल्कि वो बोल रहे हैं कि मेरे अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी थी उस वक्त। इन माई एंजल इन्फेंसी, मेरे बचपन में। यहाँ पे बचपन को एंजल बोला गया है। एंजल का मतलब यहाँ पे हेवन से कनेक्ट किया गया है, भगवान से जुड़ा हुआ होता है बच्चा। ये वर्ड है जो इन्फेंसी, इसका मतलब होता है बचपन। जब मैं बचपन में था तो मैं चमकता था, मेरे अंदर पॉजिटिव एनर्जी थी, कितना खुश रहा करता था मैं उस वक्त। Before I understood this place, यहाँ पे before I understood this place ये अर्थ के लिए कहा गया है कि जब तक मैं इस अर्थ को, इस धरती को समझ नहीं गया, मतलब इस दुनिया के लोगों को, इस दुनिया को समझ नहीं गया, उससे पहले ही, यहाँ पर पॉइंट बोल रहे हैं कि उससे पहले ही appointed for my second race, किस्मत ने या जिंदगी ने मुझे मेरी दूसरी रेस में अपॉइंट कर दिया। दूसरी रेस कौन सी? जवानी की रेस। मैं बचपन, बचपन में अभी समझ भी नहीं सका था इस पूरी दुनिया को, उससे पहले ही मैं दूसरी रेस में भागने लगा। और उस रेस के अंदर क्या हुआ? टॉट माई सोल, मेरी सोल को, मेरी आत्मा को सिखाया गया टू फैंसी आर्ट, कि कुछ भी सोच लो, फैंसी आर्ट का मतलब कुछ भी सोच लो, but a white celestial thought, लेकिन सिर्फ उस सोच के अंदर वाइट कैलेस्ट्रियल थॉट्स नहीं थे, यानी कि हेवनली थॉट्स नहीं थे, जो मैं बचपन में बिना किसी ईर्ष्या के, द्वेष के, अंदर मन में कुछ रखे बिना सोचता था। वाइट कैलेस्ट्रियल थॉट्स थे मेरे बचपन में, वो थॉट्स अब यहाँ पर नहीं थे इस सेकंड रेस के अंदर, यानी अपनी जवानी की दौड़ के अंदर। कैलेस्ट्रियल थॉट्स का मतलब है यहाँ पर दोस्तों प्योर और पीसफुल थॉट्स। अब गौर से सुनना मैं क्या बोलता हूँ। वन येट, अभी तक तो, पॉइंट बोल रहे हैं कि अभी तक तो I had not walked above a mile और two from my first love. यहाँ पे फर्स्ट लव बचपन को कहा गया है कि मैं अपने फर्स्ट लव से एक मील दूर या दो मील दूर भी नहीं चला था। अभी तक तो मैं अपने फर्स्ट लव यानी बचपन से एक या दो मील दूर भी नहीं गया था। एंड लुकिंग बैक, और मैं जब पलट के देखता हूँ इन अ शॉर्ट स्पेस, इस छोटे से टाइम में जब मैं पलट के अपने बचपन को देखता हूँ, कुड सी, तो मैं देख सकता हूँ a glimpse of his bright face, कि मैं अपने बचपन में एक ग्लिम्प्स, ग्लिम्प्स का मतलब है यहाँ पर दोस्तों झलक, एक झलक देख सकता हूँ ब्राइट फेस की, मतलब अपने बचपन के अंदर भगवान के ब्राइट फेस को देख सकता हूँ मैं पलट कर। आगे की दो लाइनों में पॉइंट बोलते हैं, when on some gilded cloud और flower my gazing soul would dwell an hour. यहाँ पे गिल्डेड क्लाउड का मतलब है चमकता हुआ बादल या फिर फ्लावर, चमकता हुआ फ्लावर, कोई फूल।
जब मैं छोटा था ना, पॉइंट यहाँ पर बोलते हैं, जब मैं छोटा था तो मेरी सोल, गेजिंग का मतलब देखना, मेरी सोल देखती रह सकती थी एक घंटे तक किसी चमकते हुए बादल या फूल को। मैं एक घंटे तक निहार सकता था, टकटकी लगा के देख सकता था ऐसी चीज़ों को। अक्सर ऐसा होता है जैसे हम किसी चीज़ को देखते हैं तो खो जाते हैं उस चीज़ को देखते देखते। तो ये बोलते हैं मेरे बचपन में ऐसा ही होता था, जब मैं कोई फ्लावर को देखता था या फिर चमकते हुए बादल को देखता था तो टकटकी लगाए देख सकता था मैं घंटों तक। And in those weaker glories, यहाँ पर उस बादल को और उस फ्लावर को वीकर ग्लोरीज बोल रहे हैं कि ये इतनी भी चमकदार नहीं है, ये वीकर ग्लोरीज हैं इसके सामने सम शेडोज ऑफ एटर्निटी, यानी भगवान के सामने। यहाँ पे एटर्निटी भगवान के लिए यूज किया गया है। और आगे वो बोलते हैं before I taught my tongue to wound, कि मैं अपनी जुबान को सिखाता कि किस तरह से बोलकर लोगों को जख्म दिया जाता है। वाउंड यहाँ पे जख्म देना होता है कि ज़ुबान से किस तरह से बोलकर, ऐसे शब्दों को बोलकर लोगों को जख्म दिया जा सकता है, ऐसा कुछ सिखाता उससे पहले। My conscience with sinful sound, कि मेरी कॉन्शियस, मेरी, मेरा जो दिमाग है वो सिंफुल साउंड प्रोड्यूस करे, ऐसा कुछ सिखाता मैं अपने आप को। और हैड अ ब्लैक आर्ट, और मैं एक ब्लैक आर्ट सीखता, एक काली कला, एक बुरी कला, to dispense a servile sin to every sense, कि मैं लोगों में बांटता, डिस्पेंस का मतलब होता है बांटता, बहुत सारे पाप, कि तुम्हें लोगों को जख्म देना है, तकलीफ देनी है और पाप करने हैं, ऐसा कुछ सिखाता, अपने आप को सिखाता। उससे पहले ही मैंने फील किया, बट फेल्ट, मैंने फील किया through all this fleshly dress. Fleshly dress यानी कि मांस की ड्रेस, यानी अपने शरीर के लिए बोल रहा है। फ्लैश का मतलब होता है इंसानी मांस। ब्राइट शूट्स ऑफ एवरलास्टिंगनेस, मैंने अपने अंदर भगवान को महसूस किया। ब्राइट शूट्स ऑफ एवरलास्टिंगनेस का मतलब मैंने अपने अंदर भगवान को महसूस किया। अगर मैं इतना सब कुछ गलत गलत सीख जाता, उससे पहले ही मैंने अपने अंदर भगवान को, इस शरीर के अंदर भगवान को महसूस किया। अब आगे वाले स्टेंजा के अंदर पोएट यहाँ पर पछताते हैं, बोलते हैं oh how I long to travel back. Long का मतलब होता है चाह रखना, किसी चीज़ की चाहत, कि यहाँ पर पोएट चाहते हैं कि मैं वापस से ट्रैवल करना चाहता हूँ, वापस से मुड़ना चाहता हूँ उसी रास्ते पर जिस पर मैं पहले था। And tread again that ancient track, उसी एंशिएंट ट्रैक पर वापस चलना चाहता हूँ। ट्रेड का मतलब है यहाँ पर दोस्तों चलना, अगेन का मतलब वापस, that ancient track, उसी पुराने रास्ते पर जिसको मैं छोड़कर आ गया हूँ। That I must once more reach that plain where first I left my glorious train. मैं अपनी ग्लोरियस ट्रेन को छोड़ आया था। From whence the enlightened spirit sees the shady city of palm trees. ये shady city of palm trees God की सिटी के लिए बोला गया दोस्तों।
एक ऐसी सिटी जहाँ पे पाम ट्रीज हैं। पाम ट्रीज कुछ इस टाइप के होते हैं। उस सिटी में वापस जाना चाहते हैं पोएट, लेकिन बोलते हैं बट अ, लेकिन आ my soul with too much stay, कि मेरी आत्मा इस जगह पर बहुत ज़्यादा स्टे कर चुकी है, यानी कि रह चुकी है पृथ्वी पर। इस ड्रंक, इस ड्रंक का मतलब ड्रिंक कर चुकी है, यानी नशे में हो चुकी है वो। And staggers in the way, और रास्ते में लड़खड़ाती हुई चलती है। स्टैगर्स का मतलब होता है लड़खड़ाते हुए चलना, जैसे कोई शराबी चलता है ना वैसे। अब हम ये ज़रूर सोचेंगे कि पोएट यहाँ पर पहले की बात क्यों कर रहे हैं, आने वाले कल की सोचे ना। लेकिन पोएट यहाँ पर खुद को डिफेंड करते हुए बोलते हैं सम मैन, कुछ लोग ऐसा सोचेंगे, अ फॉरवर्ड मोशन लव, कि आगे की सोचनी चाहिए, आगे की चीज़ को प्यार करना चाहिए। बट I, लेकिन मैं by backward step would move, मैं पीछे के बारे में सोच रहा हूँ, मैं अपने कदमों को पीछे की तरफ मूव करना चाहता हूँ, मैं अपने स्टेप्स को बैकवर्ड मूव करना चाहता हूँ। लेकिन मेरे चाहने से क्या होता है, मैं थोड़ी अपने बचपन में वापस जा सकता हूँ। तो यहाँ पर एक सॉल्यूशन बताते हैं पोएट। आप लोग सुनना, ये दो लाइनें बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये बोलते हैं and when this dust falls into the urn in that state I come return, कि एक ही चीज हो सकती है कि मैं वापस अपने बचपन में पहुंच जाऊं। वो चीज क्या है कि ये डस्ट, डस्ट मतलब यहाँ पे मिट्टी की बात हुई है, इंसान मिट्टी से बना हुआ है, तो एशेस की बात हो रही है, यानी कि अस्थियां। अगर मेरी अस्थियां कलश के अंदर जाए, यानी सीधी सी बात है मैं मर जाऊं, तो वही स्टेज होगी कि मैं वापस से जन्म लेकर अपने बचपन में जा सकता हूं। In that state I come and return, in that state मैं वापस आ सकूंगा, रिटर्न आ सकूंगा अपने बचपन में। यही एक स्टेट है। उम्मीद करता हूं ये पोएम आपको समझ में आई होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।